नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे। तो तैयार हो जाए एक और बढ़िया वैकेंसी के लिए। जी हाँ दोस्तों, दसवीं और बारहवीं पास तैयार हो जाए शानदार वैकेंसी के लिए, क्योंकि इसमें एमटीएस, हेल्पर और डाटा एंट्री के पदों के लिए वैकेंसी आपकी आई है। ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा दोस्तों, सीधा वॉक इन इंटरव्यू आपका दोस्तों जो भी ये रहने वाले हैं 25 जून को आपका इंटरव्यू रहने वाला है डायरेक्ट, वो भी दसवीं और बारहवीं पास कैंडिडेट ध्यान दीजिएगा। इस वैकेंसी का मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार आपको चालान करना है और फिर किस प्रकार कहां पे आपको जाना होगा, सारी जानकारी आपको मिलेगी। साथ ही साथ आपकी सैलरी क्या दी जाएगी उसका भी दोस्तों मैं अभी आपको बता दूंगा। इसके अलावा और भी आप इजी गवर्नमेंट जॉब चाहते हो तो आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हो। वहां पे आपको हमेशा कम से कम एक या दो वीडियो दोस्तों गवर्नमेंट जॉब के मिल जाते हैं। हालांकि इनमें वैकेंसियाँ की जो पद है उनकी संख्या कम होती है, लेकिन आप भी सोचिए दोस्तों, मैंने कम से कम हज़ार वीडियो अपलोड कर दिए इन वैकेंसियों के। तो एवरेज आप पंद्रह वैकेंसी का लेके चलिए तो पंद्रह इंटू हज़ार, पंद्रह हज़ार वैकेंसियों का वीडियो तो मैं खुद लेके आ चुका हूँ। अभी आपकी बारी है कि आप कितनों के लिए अप्लाई करते हो, कितनों के लिए नहीं करते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी चलते हैं हम इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के ऊपर, जहां पे आपको पूरी जानकारियां मैं समझाने की कोशिश करूंगा। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और दोस्तों आपका कमेंट में जो भी क्वेश्चन हो वो आप जरूर इसमें लिख सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया वेस्ट ये वैकेंसी रहने वाली है। तो दोस्तों आ गए हैं हम वैकेंसी के ऊपर। इसके अंतर्गत बताया गया है कि दोस्तों intelligent communication system India limited ICSIL की ओर से वैकेंसियां जारी कर दी गई है, जिसके अंतर्गत एडवर्टाइजमेंट नंबर आप नोट कर लीजिएगा, ये वो जरूरी है, इसका ये नोट कर लीजिएगा। इसके अंतर्गत दोस्तों सीधा बताया गया है कि आपका schedule of walk in interview is given below, यानी दोस्तों आपका एग्जाम नहीं होगा, डायरेक्ट आपका इंटरव्यू रहेगा। इंटरव्यू की डेट इन्होंने दी है 25 जून 2024 ट्यूसडे, यानी मंगलवार को ये इंटरव्यू आपका रहने वाला है। सुबह 10 बजे से 12 बजे दो घंटे का आपका इंटरव्यू रहेगा। आपकी जगह कौन कौन सी रहेगी तो दोस्तों जगह है Delhi consumer cooperative wholesale store limited, Karampura road, Moti Nagar, new Delhi के एड्रेस पर आपका इंटरव्यू रहने वाला है। आपको इंटरव्यू के लिए करना क्या पड़ेगा उसकी जानकारी आपको दे देता हूँ। सबसे पहले अभी आपको पोस्ट में एक बार लेके चलता हूँ कि पोस्ट कौन कौन सी आई है। इसके अंतर्गत दोस्तों पोस्ट आपके लिए आई है डाटा एंट्री ऑपरेटर के तेरह पदों पर, साथ साथ हेल्पर और एमटीएस के दो पदों पर आपकी वैकेंसियां आई हैं। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपका कम से कम बारहवीं पास होना जरूरी है, बेसिक नॉलेज हो आपका कंप्यूटर का, क्योंकि दोस्तों कंप्यूटर पर आपको काम करना है। आपकी एज 40 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इक्कीस हज़ार दो सौ पंद्रह रुपये आपको दिए जाएंगे।
बात कर लेते हैं एमटीएस और हेल्पर के लिए। इसमें आपका सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास मांगा गया है। इसमें भी एज आपका दोस्तों 40 साल से ऊपर नहीं होना चाहिए। सत्रह हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये आपका दिया जाएगा पेमेंट। अभी आपको मैं बता देता हूं कि दोस्तों आपको करना क्या होगा इस वैकेंसी के लिए। तो दोस्तों आपका जो इंटरव्यू होगा उसके लिए आपको सबसे पहले जो ऑफिशियल साइट है इसकी, उसके ऊपर जाके आपको रजिस्टर्ड करना होगा। जो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करेगा उसको वो दोस्तों आपको एंटर कर दिया जाएगा, यानी आपको जब एंट्री दी गई तो वहाँ पे जो जो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करेगा उन्हीं को एंट्री दी जाएगी। तो रजिस्ट्रेशन के लिए अभी मैं आपको वो भी बता दूंगा कि कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है इस पोस्ट के लिए। उस पोस्ट के लिए आपको दोस्तों पाँच सौ नब्बे रुपये का नॉन रिफंडेबल आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी देनी पड़ेगी, यानी दोस्तों जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे तो ये चार्ज आपसे लिया जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों, वो भी आपको मैं बता दूंगा कि कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसके अंतर्गत दोस्तों आपको पूरी डिटेल दी गई है कि आपको कोई टीए और डीए नहीं दिया जाएगा। ये डिका जो भी वैकेंसी है वो दिल्ली एनसीआर के अंतर्गत आपकी जॉब लोकेशन रहने वाली है। जो भी कैंडिडेट दिल्ली के अंतर्गत जॉब पाना चाहते हैं वो ज़रूर इसमें ध्यान दीजिएगा। आपको दोस्तों डॉक्यूमेंट क्या क्या लेके जाने हैं इंटरव्यू के लिए वो देख लीजिएगा। तो दोस्तों detail of candidate application form the be mention in class tenth की मार्कशीट आपको दोस्तों लेके जाना है, साथ ही साथ पैन कार्ड और आधार कार्ड भी आपको लेके जाना है। इसके अलावा दोस्तों आपका अगर आपने नाम चेंज किया है पहले तो आपको वो सर्टिफिकेट्स लेके जाना है। इसके अलावा अगर आप डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए फॉर्म भर रहे हो तो उसके लिए दोस्तों आपको बारहवीं का सर्टिफिकेट्स भी आपको लेके वहाँ पे जाना होगा। इसके अलावा दोस्तों आपको जो कैंडिडेट मैनर नहीं रखेगा उनको दोस्तों डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो आप अच्छे से कपड़े पहन के जाइए और अच्छा मैनर रखिएगा वहाँ पे। जो भी दोस्तों जाता है कैंडिडेट उनके लिए मैं बता रहा हूँ। इसके अलावा दोस्तों कम जो कैंडिडेट है वो आई सी आई आई सी एस I L की जो साइट है वो देखते रहिए ताकि जो भी वैकेंसी और आती है उनके बारे में भी आपको पता चल जाए। तो अभी दोस्तों वैकेंसी के बारे में आपको मैंने डिटेल से जानकारी दे दी। इसकी लास्ट डेट 25 जून है, यानी 25 जून को आपका इंटरव्यू रहने वाला है। अभी मैं आपको दोस्तों इसका रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वो बता देता हूँ, क्योंकि बिना रजिस्ट्रेशन के आप यहाँ पे नहीं जा पाओगे। तो चलते हैं दोस्तों इसके रजिस्ट्रेशन करने के ऊपर। तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल कर लेना है I C S I L dot in. वहाँ पे दोस्तों आपको फोर्थ नंबर पे देखिए एप्लीकेंट साइन अप का ऑप्शन लगा है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप दोस्तों क्लिक करोगे तो आपके पास में इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। उसमें सबसे पहले आपका नाम भरना है। नाम भरने के नीचे दोस्तों पूछा जा रहा है डेट ऑफ बर्थ। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है मार्कशीट के अंतर्गत वो आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको फिलअप कर देनी है। उसके बाद में दोस्तों आपका आधार कार्ड नंबर मांगा जा रहा है, तो इसके अंतर्गत आपका जो भी आधार कार्ड नंबर है वो फिलअप कर देना है। उसके बाद में क्या बोला जा रहा है, तो दोस्तों इसके अंतर्गत आपका दोस्तों ईमेल एड्रेस पूछा जा रहा है, तो इसके अंतर्गत आपकी जो भी ईमेल आईडी है वो आपको इसके अंतर्गत पक्का मेंशन कर देनी है। उसके बाद में दोस्तों इसके अंतर्गत आपकी जो ईमेल आईडी है वो आपको वेरीफाई करने के लिए भी बोलेगा, यानी उसके ऊपर आपका ओटीपी भी भेजा जाएगा। तो आपको दोस्तों ईमेल आईडी वेरीफाई कर लेनी है। वेरीफाई करने के बाद में दोस्तों इसके ऊपर ओटीपी जाएगा, वो आपको इंटर कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आपका मोबाइल नंबर फिलअप कर देना है। मोबाइल नंबर के अंतर्गत दोस्तों आपको वही मोबाइल नंबर डालना है जो खुद का है, क्योंकि कई बार आप परिवार वालों को डाल देते हैं तो कॉल वगैरह उस पर चल जाता है और आपको जॉब का पता नहीं चलता। इसलिए आपका खुद का दोस्तों जो मोबाइल नंबर है वही आपको इसके अंतर्गत फिलअप करना है, क्योंकि वो भी इसके अंतर्गत आपको वेरीफाई होगा, उसके ऊपर भी ओटीपी आएगा। ओटीपी कैसे आता है वो बता देता हूँ मैं दोस्तों। तो सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर वेरीफाई करवा देते हैं दोस्तों। वेरीफाई के लिए ऑप्शन चला गया। इसके ऊपर दोस्तों आपको नीचे वेट नहीं करना, इसको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना, तभी आपको पता चलेगा। स्क्रॉल डाउन हम करते हैं दोस्तों, थोड़ा नीचे ऊपर की ओर देखिए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर का ओटीपी आ जाएगा। जो ओटीपी है वो आपको इसमें इंटर कर देना है। इंटर कर देने के बाद में आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देने हैं। तो आपका दोस्तों मोबाइल नंबर तो वेरीफाई हो गया, लेकिन अभी आपका दोस्तों ईमेल आईडी था वो आपका वेरीफाई नहीं हो पाया। तो आपको दोस्तों वेरीफाई वाले ऑप्शन पर वापस इस पे पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों मोबाइल नंबर के नीचे आपका वेरीफाइड लिखा हुआ आ रहा है। अभी दोस्तों जो ईमेल आईडी उसके ऊपर वेरीफाई का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और दोस्तों स्क्रॉल डाउन करेंगे, क्योंकि वेरीफाई का कोड कहाँ आता है, ऊपर की ओर। तो ऊपर की ओर वापस हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो दोस्तों देखेंगे कि हमारा जो कोड आया है वो कोड आएगा कहाँ पे, ऊपर की ओर। तब तक चैनल को एक बार लाइक सब्सक्राइब भी जरूर करते चलिए, ताकि तब तक ओटीपी भी अपना आ जाए। तो अभी दोस्तों एक बार फिर से हम रिफ्रेश करते हैं, क्या पता इस बार अपना ओटीपी आ गया हो। तो दोस्तों स्क्रॉल डाउन करते हैं तो दोस्तों ऊपर की ओर हम चलते हैं, क्योंकि यहीं पे ओटीपी आपका आ गया। तो दोस्तों OTP is sent in your email ID, आपकी ईमेल आईडी खोलनी है, उसी पे आपका ईमेल एड्रेस पे दोस्तों ओटीपी आ जाएगा, उसको भी वेरीफाई कर देना है। जिससे ही हम दोनों दोस्तों दोनों को वेरीफाई करेंगे तो दोस्तों इसके अंतर्गत दोनों पे आ जाएगा वेरीफाई डन। अभी दोस्तों पाँच सौ नब्बे रुपये का आपको दोस्तों पैसा का पूछा जाएगा, क्योंकि वहीं आपको पैसा भरना है, क्योंकि इसके अंतर्गत दोस्तों आ गया दोस्तों S B I E P I से भी आप <clears throat> पेमेंट कर सकते हो। इसके अंतर्गत बोला जा रहा है कि दोस्तों आपको पेमेंट करके पेमेंट करोगे तभी आपको दोस्तों वॉक इन इंटरव्यू के अंतर्गत बुलाया जाएगा। तो ये उसकी साइट है और आप दोस्तों पेमेंट अपनी यूपीआई आईडी, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से भी कर सकते हो। ये कोई फ्रॉड नहीं है, तो आप दोस्तों सिक्योरली पेमेंट दे सकते हो। और दोस्त जिनका पेमेंट दोस्तों वन टाइम हो जाता है उनको बार बार पेमेंट करने की ज़रूरी नहीं है। पेमेंट के बाद में दोस्तों आपको वापस जो बोला जाएगा वो ऑप्शन पर क्लिक।